सभी दोस्तों को जय हिंद, वंदे मातरम। तो बहुत सारे स्टूडेंट हमें कमेंट किए कि एक बार CISF Tradesman की जो भर्ती है सात सौ सतासी पोस्टों का, उसका सिलेक्शन प्रोसेस बता दीजिए कि फिजिकल कब होगा, लिखित परीक्षा कब होगा और हमारा ट्रेड टेस्ट कब होगा। क्या फिजिकल के साथ हमारा ट्रेड टेस्ट होगा, एग्जाम कब होगा, एग्जाम कितने नंबर का होगा, सारी चीज़ इस वीडियो में हम आज आप लोगों को बताने वाले हैं। और ये भी बताने वाले हैं कि ट्रेड टेस्ट में आपके साथ क्या-क्या होगा, ट्रेड टेस्ट कैसे होगा, फिजिकल में रनिंग कितना किलोमीटर है, डॉक्यूमेंट कौन-कौन से लगने वाले हैं। दोस्तों यदि आप लोग CISF Tradesman में ऑनलाइन अप्लाई किए हैं तो आप लोगों के लिए एक बड़ी जानकारी है। चलिए सबसे पहले आप लोग यहाँ पर देख लीजिए, बता दें कि आप लोगों को सबसे पहले इसमें पीएसटी किया जाएगा। देखिए यहाँ पर दिया गया है पीएसटी, फिर आप लोगों को पीईटी किया जाएगा, फिर आप लोगों को दस्तावेजीकरण जैसे डॉक्यूमेंट हो गया, ट्रेड परीक्षा हो गया, लिखित परीक्षा हो गया और चिकित्सा परीक्षा किया जाएगा। अब आप लोगों को देख लीजिए यहाँ पर बताया गया ओएमआर अधिकृत या कंप्यूटर अधिकृत परीक्षा सीबीटी मोड के अंतर्गत लिखित परीक्षा केवल अंग्रेजी और Hindi भाषाओं में आयोजित की जाएगी। अब देखिए जितने भी डॉक्यूमेंट आप लगाए हैं सभी का मूल प्रमाण पत्र और सभी का मूल प्रतियां आप लोगों को लगेगी डॉक्यूमेंट के समय। अब देखिए यहाँ पर बताया गया है कि परीक्षा के किसी भी चरण के लिए प्रवेश पत्र ऑनलाइन माध्यम से आपके CISF के रिक्रूटमेंट वेबसाइट पर जारी होगा। अब चलिए बात करते हैं कि फर्स्ट फेज में आपका क्या होगा। तो चलिए दोस्तों आप लोगों को बता दें कि इसमें केवल तीन फेज होगा। फर्स्ट फेज में आपका पीटी होगा, जिसमें रनिंग होगा, हाइट होगा, वेट होगा, चेस्ट होगा और इसके बाद आप लोगों को ट्रेड होगा। आप जिस भी ट्रेड से ऑनलाइन अप्लाई किए हैं उसका आपका ट्रेड होगा, साथ में आपका डॉक्यूमेंट भी होगा। मतलब फर्स्ट फेज में आप लोगों को हाइट, वेट, रनिंग, डॉक्यूमेंट और ट्रेड टेस्ट होगा। इसमें जो स्टूडेंट पास कर जाएंगे उनको लिखित परीक्षा में लाया जाएगा, जो स्टूडेंट लिखित परीक्षा में पास हो जाएंगे उनको चिकित्सा परीक्षा में लाया जाएगा। अब चलिए बात करते हैं कि आप लोगों का जो फिजिकल है वह कितना किलोमीटर होगा मेल एंड फीमेल को। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर रनिंग के बारे में बताया गया, पुरुष अभ्यर्थी के लिए वन पॉइंट मतलब वन पॉइंट सोलह सौ किलोमीटर आप लोगों को वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर दौड़ है जो छः मिनट तीस सेकेंड में है। कितना है दोस्तों आप लोगों को वन पॉइंट छः किलोमीटर आप लोगों को दौड़ है छः मिनट में, और महिला अभ्यर्थी के लिए आठ सौ मीटर है चार मिनट में रनिंग। समझ गए। इसके बाद डॉक्यूमेंट में आप लोगों को देखिए पीटी पीएसटी उत्तीर्ण करने वाले अभ्यर्थी को निम्नलिखित मूल दस्तावेज प्रमाण पत्र की जांच की जाएगी। वे अभ्यर्थी जो मूल अपेक्षित दस्तावेज प्रस्तुत नहीं कर पाएंगे उन्हें पीठासीन अधिकारी द्वारा कारण बताते हुए निरस्त करने की संबंधित स्लिप देते हुए भर्ती संबंध प्रक्रिया से बाहर कर दिया जाएगा। समझ गए। यहाँ पर जैसे शैक्षणिक प्रमाण पत्र, जन्म प्रमाण पत्र, राजस्व पदाधिकारी द्वारा अधिवास प्रमाण पत्र जो अधिवास संबंधी सिद्ध कर सके, आपका आवासीय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र भारत सरकार का यहाँ पर लगेगा। अब चलिए जैसे देख लीजिए, फिर आपका ट्रेड परीक्षा होगा। तो ट्रेड परीक्षा में आप जैसे रसोई कुक से हैं तो रोटी चावल बनाना, यहाँ पर ध्यान से देख लीजिए दोस्तों, बड़ी जानकारी। हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं SSC GD constable भर्ती परीक्षा के बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु प्रकाशन की है। नवीनतम पाठ्यक्रम एवं पैटर्न पर आधारित पुरुष एवं महिला दोनों के लिए राइफलमैन जीडी भर्ती परीक्षा 2023। दोस्तों इस बुक में सामान्य बुद्धिमत्ता, तर्क शक्ति, सामान्य ज्ञान, सामान्य जानकारी, प्रारंभिक अंकगणित, Hindi और English, साथ में तैंतीस सौ बहुविकल्पीय प्रश्न, नौ सॉल्व पेपर, बीस प्रैक्टिस सेट, सौ प्रतिशत न्यू सिलेबस पर आधारित ये बुक है। आप लोग देख सकते हैं चक्षु प्रकाशन की सबसे बेस्ट बुक। दोस्तों इस बुक के साथ आप लोगों को प्रैक्टिस सेट भी लेनी है, जिससे आपकी तैयारी और भी मजबूत हो सके। यदि आप लोग इस बुक को ऑनलाइन खरीदना चाहते हैं तो नीचे DESCRIPTION में लिंक है, फटाफट जाके आप लोग इस बुक को ऑनलाइन खरीद सकते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर जैसे रसोई कुक में सब्जी, दाल, सांभर, इडली बनाना, मांस, मछली, अंडा, खीर बनाना, मोची में जैसे जूता पॉलिश करना, औजारों का संचालन, चमड़ा काटना, जूते की मरम्मत व सिलाई करना, जैसे दर्जी में देख लीजिए कार्मिकों का नाप लेना, कपड़े की कटाई, वर्दी सिलना। देखिए दोस्तों यही आपके ट्रेड टेस्ट में पूछा जाएगा जो आपके फिजिकल के समय। देखिए जैसे ना औजार का संचालन, बाल काटना, दाढ़ी बनाना, जैसे धोबी कपड़े की धुलाई, सूती खाकी वर्दी प्रेस, गर्मी टेरी कॉटन का प्रेस, देख लीजिए ध्यान से। इस प्रकार से जैसे देखिए सफाई वाला में आप लोगों को झाड़ू लगाना, शौचालय की सफाई, स्नानघर इत्यादि की सफाई, पेंटर में देख लीजिए आप लोग, राजमिस्त्री में देख लीजिए। यदि आप लोग प्लम्बर में डाले हैं तो देख लीजिए, प्लम्बर में, माली में डाले हैं तो देख लीजिए। और बता दें दोस्तों कि जो अभ्यर्थी शारीरिक मानक परीक्षा, शारीरिक कुशलता परीक्षा, दस्तावेजीकरण, ट्रेड टेस्ट परीक्षा में पास होंगे, वही OMR computer test CBT mode के तहत लिखित परीक्षा में बुलाए जाएंगे। और देखिए यहाँ पर 100 अंक आप लोगों को 100 नंबर का क्वेश्चन पेपर पूछा जाएगा, दो घंटा की एग्जाम होगा। और यहाँ पर देख सकते हैं अनारक्षित डब्ल्यू इसी भूतपूर्व सैनिक को 35, ओबीसी एससी एसटी को 33% नंबर लाना पड़ेगा एग्जाम पास करने के लिए, मेडिकल में जाने के लिए। और यहाँ पर देखिए अंकों का मूल्यांकन का कोई जांच नहीं है, लिखित परीक्षा की उत्तर कुंजी सीआईएसएफ के भर्ती वेबसाइट पर डाल दी जाएगी। तो दोस्तों यही थी जानकारी। पहले आप लोगों का फिजिकल है, PT PST trade test, फिर आप लोगों का एग्जाम है, फिर मेडिकल है और फिर आपका फाइनल मेरिट लिस्ट आएगी। दोस्तों यदि आपको कोई भी जानकारी चाहिए अदर तो आप लोग नीचे कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं सीधा एडमिट कार्ड लेकर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।